नमस्कार दोस्तों, आज के इस खास video में हम सीखेंगे हमारे घर में जो कूलर होता है उसकी यदि कोई बटन ख़राब हो गई है तो उसे किस प्रकार से बदलेंगे और या फिर इस प्रकार से नए बोर्ड हम किस प्रकार से बना सकते हैं। आज के video में हम सीखने वाले हैं। बहुत ही बेसिक रूप से आपको मैं सिखाने वाला हूं। इसकी वायरिंग का एक एक पॉइंट आपको बताऊंगा, किस प्रकार से किस पॉइंट में कौन से वायर को जोड़ना है, आप बारीकी से सीखेंगे। यदि आप इसे सीख जाएंगे तो आपकी समय की भी बचत होगा और आपके पैसे की भी बचत होगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखना और ध्यान रहे कि इसको आपको ध्यान से देखना है, वायरिंग कहाँ पे किया जा रहा है इसको विशेष रूप से ध्यान देना है। सबसे पहले आपको ध्यान देना है कि बटन को आप बोर्ड में किस प्रकार से लगाते हैं। हम कई बार इस प्रकार से लगा देते हैं और कई बार इस प्रकार से लगा देते हैं, लेकिन इसका सही क्रम क्या है? सही क्रम यह है कि देखिए, कोई भी बटन में जो है उसकी कंपनी का नाम होता है। जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है ई डब्ल्यू, यहाँ पर लिखा है ई डब्ल्यू, यहाँ पर लिखा है एंकर। ये जो है एंकर कंपनी का है। हम क्या होता है इसकी लिखावट को ध्यान नहीं देते हैं और कहीं इस कैसे भी लगा दिए। अब देख लीजिए कि यहाँ पर जो एंकर है उल्टा दिखाई दे रहा है, इसका अर्थ है कि ये बटन जो है उल्टा लगा हुआ है। आपको सबसे पहले इसकी लिखावट को ध्यान देना है और लिखावट को पढ़ने का जो सही क्रम है, जिस प्रकार से उसकी बनावट है एंकर, यहाँ पर ई डब्ल्यू, इसी प्रकार से आपको लिखना है तो आपका जो बटन है बोर्ड पर सही तरीके से फिट हुआ है। अब इसे आप स्क्रू से टाइट कर लीजिए। अब जो है आपने बोर्ड पर बटन को फिट कर लिए। अब इसकी वायरिंग पर बात करते हैं। तो वायरिंग करते समय आपको क्या क्या खास बात ध्यान रखना है, इसको ध्यान से देखिए। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना channel Ujjwal Lakshya two point zero. इसमें हम आपके घरेलू उपयोग की जो चीज़ें होती हैं उसकी रिपेयरिंग करना सिखाते हैं और आपके लिए उपयोगी जानकारी भी लेकर आते हैं। यदि आप इस प्रकार से वीडियो देखना चाहते हैं, इस प्रकार से कुछ सीखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल से अवश्य जुड़िए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को अवश्य दबाइए। बेल आइकन दबाएंगे तभी नए वीडियो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंचेंगे। एक और बात बता दें कि हमारे एक और चैनल है उज्जवल लक्ष्य, जिसमें बच्चों के लिए गणित के बहुत ही अच्छे वीडियो लेकर आते हैं, उसको भी आप देख सकते हैं। अब इसकी वायरिंग के लिए आपको एक वायर की ज़रूरत पड़ेगी। अब ध्यान रखिए कि ये जो है इंडिकेटर का पॉइंट है और ये जो है ऑन ऑफ स्विच का पॉइंट है। इसमें भी दो पॉइंट है, इसमें भी दो पॉइंट है, इसमें भी दो पॉइंट है। आपको एक तार लेना है और तार को जो है एक ऑन ऑफ स्विच के निचले वाला जो पॉइंट है उसमें लगा देना है। ठीक है, यहाँ हमने लगा दिया। उसके बाद इस स्क्रू को टाइट कर दीजिए, अच्छे से टाइट कीजिएगा, लूज ना रहे। लूज रहता है तभी स्पार्किंग होता है। टाइट कर दीजिएगा। अब उसके बाद यहाँ से लेकर यहाँ तक, इस ऑन ऑफ स्विच से लेकर इंडिकेटर का जो पॉइंट है वहाँ तक नाप लीजिए और वायर को काट लीजिए। थोड़ा सा लंबा भी काट सकते हैं, थोड़ा सा मैं लंबा कर रहा हूँ। ठीक है, काट लिए। अब इसको जो है आप छील लीजिए। देखिए मैंने इसको छील लिया। अब यही काम जो है इस स्विच के साथ करना है। ये भी ऑन ऑफ स्विच का पॉइंट है, आप देख सकते हैं, ये देखिए इसका ही पॉइंट है। तो इसके नीचे पॉइंट में वायर का एक हिस्सा लगाइए।
अलग अलग कंपनी के बटन में अलग अलग प्रकार से पॉइंट का डिज़ाइन रहता है, लेकिन हर बटन में दो पॉइंट रहते ही रहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से लगा लिए, इसको टाइट कर दीजिए। ये खींच के देख रहा हूँ, टाइट हो गए हैं। अब जो है यहाँ से यहाँ तक नाप करके थोड़ा सा लंबा करके इसको मैं काट रहा हूँ यहाँ से। ठीक है, इसके बाद इसको भी छील लेता हूँ। ठीक है, अब जो है जो लीड वायर होता है कूलर का, आप देख सकते हैं ये कूलर का लीड वायर है, इसी को हम बोर्ड में लगाते हैं। और इसका दूसरे जो सिरा होता है उसमें तीन तार लगे रहते हैं। तो तीन तार जो है अलग अलग कलर के होते हैं, एक हरा रंग का, एक काला या ग्रे कलर का और एक लाल रंग का। तो जो लाल रंग का तार है उसे कहा जाता है फेस के लिए तार, अर्थात पॉजिटिव तार। इसको जो है आप इसमें मिला दीजिए, तीनों को आपस में मिला दीजिए। ठीक है, तीनों को अभी हमने जो दो वायरिंग किया बटन के साथ और उसको ये लीड वायर है उसमें मिला दीजिए। और इन तीनों को एक साथ जो है आप ये इंडिकेटर का जो एक पॉइंट है उसमें लगा दीजिए, नीचे वाले पॉइंट से लगा दीजिए। इसको लूज कर लेंगे पहले, सबसे पहले ढीला कर लेंगे नट को, उसके बाद लगाएंगे, आराम से लगाएंगे, हड़बड़ी नहीं करेंगे, अच्छे से लगाएंगे। ठीक है, लगाने के बाद आप इसे टाइट कर दीजिए। मैंने टाइट कर दिया। ठीक है, इसको एक्स्ट्रा जो है मोड़ दीजिए, बिल्कुल सफाई से कीजिएगा इन सब चीज़ों को। ठीक है, अब एक प्रकार से इसका जो है लगभग आधा वायरिंग हो गए हैं। अभी तक हमने जो कनेक्शन किया है उसके अनुसार से हमने लीड वायर का भी कनेक्शन कर लिया और सभी के एक एक पॉइंट को जोड़ लिए हैं। अब क्या करेंगे, जैसे कि आप जो है मोटर पंप का, जिसमें पानी वाला जो पंप होता है उसका कनेक्शन करना चाह रहे हैं। जैसे कि इस बटन पे मैं चाहता हूँ कि जो मोटर वाला पंप है, पानी वाला पंप है, उसका कनेक्शन रहे। यदि मैं इसको ऑन करता हूँ तो पानी वाला पंप चालू हो जाए और इसे ऑफ करता हूँ तो पानी वाला पंप बंद हो जाए। तो इसके लिए क्या आपको क्या करना होगा, देखिए पंप में जो है जो वायर आता है उसमें दो पॉइंट रहते हैं, दो वायर रहते हैं। उसमें से एक तार को जो है आप इस बटन में लगा दीजिए, जिस बटन में कनेक्शन करना चाह रहे हैं उसके ऊपर वाले पॉइंट पर लगा दीजिए। ठीक है, ये हमने लगा दिया, अच्छे से लगा दीजिएगा। उसके बाद इसको आप कर दीजिए टाइट। ठीक है, इसको हमने बड़े आराम से कीजिएगा, कोई हड़बड़ी नहीं है। अब उसके बाद इसका जो दूसरा हिस्सा है, दूसरा हिस्सा है उसको इसमें लगाना है। अभी एक साथ लगाएंगे, अभी दूसरा हिस्सा को यहाँ रख देते हैं। ठीक है, ये कौन सा हिस्सा है, ये वाला पंप का जो कनेक्शन आया है, दो पॉइंट जो आया है उसमें से एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है। अब जो है पंखा का जो लीड वायर आता है, जो कूलर का पंखा होता है उसके जो लीड वायर आते हैं उसमें भी दो पॉइंट रहते हैं। ठीक है, ये दो पॉइंट है, तो इसमें का एक पॉइंट जो है आप इस बटन पर लगा दीजिए। ध्यान रखिएगा यहीं पर ना, कनेक्शन को बिल्कुल ध्यान से समझिए। अब उसके बाद इसको टाइट कर दीजिए।
देखिए हमने टाइट कर दिया। अब ध्यान से देखिए, ये जो पॉइंट है, ये दो तार मैंने जो लिया है, ये दो तार जो है पानी वाले मोटर का है, जिसका एक सिरा जो है इससे जुड़ा हुआ है, ठीक है, दूसरा सिरा अभी कहीं नहीं जोड़ा हूँ। उसी प्रकार ये जो दो तार है, ये तार और ये तार, इसका जो एक सिरा है इस बटन से जुड़ा हुआ है और दूसरा सिरा नहीं जुड़ा हुआ है। इसको हमको निगेटिव में डालना है, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये जो बटन है कूलर के पंखा वाले के लिए हो गया, और ये जो हो गया, और ये जो हो गया कूलर के पानी वाले मोटर के लिए हो गया। अब इसका एक पॉइंट और इसका एक पॉइंट दोनों को आपस में मिला देना, ठीक है। ये अर्थिंग के लिए, सॉरी ये निगेटिव के लिए होगा, माइनस के लिए। और उसके बाद जो लीड वायर है, लीड वायर का जो एक और कलर होता है हरे रंग को छोड़कर, हरे रंग जो है अर्थिंग के लिए रहता है, ठीक है, इसको इसमें नहीं लगाएंगे। लाल रंग इसमें रहेगा, हरा रंग अर्थिंग के रहे। उसके बाद जो काले रंग का या स्लेटी रंग का जो तार है उसको इसमें कनेक्ट करेंगे और इन तीनों तार को जो है इंडिकेटर का, यहाँ पर बीच में इंडिकेटर का पॉइंट है, उसके ऊपर में लगा देंगे। इंडिकेटर में प्लस और माइनस दोनों लगता है, एक सिरा में प्लस लगता है, एक सिरा में माइनस लगता है, तभी इंडिकेटर जलता है। इस चीज़ को आपको ध्यान से समझना है, ठीक है। उसके बाद इसको टाइट कर देना है, ठीक है। अब उसके बाद ये जो तार बच गया लीड वायर का जो हरा रंग का तार, जब आप इस बोर्ड को कूलर में लगाएंगे तो उसके बाद इस प्रकार से जो नट रहता है तो उसमें आप इसको फंसा सकते हैं, ठीक है। ये अर्थिंग के लिए, इसको लगाने से कूलर में करंट नहीं आता है, ठीक है। यदि इसको नहीं लगाएंगे तो कूलर में जो है झंझनाहट वाला करंट रहता है। अब हमने कंप्लीट वायरिंग कर लिया है। एक बार और वायरिंग का तरीका मैं आपको समझा रहा हूँ। बिना वायरिंग के समझेंगे तो देखिए इसमें भी दो पॉइंट है, इसमें भी दो पॉइंट है, इसमें भी दो पॉइंट है, ठीक है। अब हमने सबसे पहले एक छोटा सा तार लिया, इस बटन का नीचे पॉइंट, इंडिकेटर का पॉइंट और इस बटन का नीचे पॉइंट को आपस में तार के माध्यम से जोड़ा। और जो लीड वायर होता है, जो कूलर का लीड वायर होता है, उसका जो लाल रंग का है वो उसको इसी में शामिल किया। इस प्रकार से इस बोर्ड में जो है पॉजिटिव जो तार रहता है, फेस तार रहता है, उसका कनेक्शन हो गया। अब हम इस बटन में जो है कूलर का जो मोटर पंप है, पानी वाला पंप है, उसका कनेक्शन करना चाह रहे हैं, तो उसका जो दो तार आया था उसमें से एक तार को इसमें से लगाए। उसी प्रकार जो कूलर का पंखा है उसके भी दो पॉइंट आते हैं, उसमें से एक पॉइंट को हमने इस बटन में जोड़ा, इस बटन का जो पॉइंट है उसमें जोड़ा और दूसरे पॉइंट को जो है इंडिकेटर के इस पॉइंट से जोड़ा। इस प्रकार से हमने कनेक्शन किया। अब आप देख सकते हैं ये जो पॉइंट बन रहा है इंडिकेटर का, ये निगेटिव के लिए है और ये जो है पॉजिटिव के लिए है। तो उम्मीद करता हूँ हमने बहुत बारीकी के साथ आपके बीच इस अनुभव को रखा, आपको यह समझ में आया होगा। इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल Ujjwal Lakshya two point zero से जुड़े रहिए। धन्यवाद।